हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो मैं इस्टोडी शीटा फिजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तो डेली की तरह मुश्ट इंपोर्टेंट कोशन्स लेकि आ गई हूँ आज सब भी रेडी हो जाएए आज के कोशन्स को हल करने के लिए और अपने स्कोर को चेक करने के लिए दोस्तों यह दिए आप फिजिकल एजिकेशन के किसी भी कंपटेटिव जो उसका प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर थीवरी सेशन सब्सक्राइब करते हैं कोशन्स के तरफ कठीन जरूर है दोस्तों लेकिन आपके लिए वेरी इंपॉर्टन है इसलिए आप इग्नॉर न कीजिए वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि सरल मार्क तो सभी अपना लेते हैं कठीन मार्क पर चलना कोई नहीं जाता अब बिना कठीन मार्क चले सभगता भी नहीं मिलती तो क्यों आप सरल रास्ता चुनते हैं तो चलिए कोस्टन के तरफ चलते हैं बाते बाद में होते रहेंगी कोस्टन है दोस्तों सूची एक को दो के साथ आपको मिलाना है यहाँ पे बैदिक काल प्रारंबिक हिंदू काल मधिकाल प्रारंबिक काल आपको देखना है तो इसमें आपका हो जाएगा जो बैदिक काल है बैदिक काल हो जाएगा प्रारम्भे के हिंदू काल जो है वो हो जाएगा भी का थ्री छेसो बीसी से तीन सो बीस एडी यानि कि छेसो इसा पूर से तीन सो बीस इस वी तो यहाँ पर यह जा रहा है आपसा नंबर खो के तरफ And C मद्यकाल हो जाएगा 1 यानि कि एक हजार इसवी से सत्रह सो संतावन इसवी तक And D है परवर्ति हिंदू काल परवर्ति हिंदू काल हो जाएगा तीन सो बीस इसवी से एक हजार इसवी तक तो यहाँ पर आफसा नंबर खो राइट होगा नेक्ट कोश्चन है इसमें भी आपको सुची एक को दो के साथ मिलान करना है तो यहाँ पे आपका बास इस्टीक टेस्ट यह वो जाएगा फोर यारी संटूलन बैलेंस को मिजर करता है बरफी टेस्ट जो है यह इसफूर्ती यानि की एजिलिटी को मिजर करता है ठीक है? कोडिनिसन को मिजर करता है एंड मैकलाय टेस्ट जो है वह सक्ति को मिजर करता है एंड ब्रीच आप टेस्ट जो है वह नमेता यानि फ्लेक्सिबिलिटी लचीलापन को माब जाएगा नेफ्ट है यहां भी आपको मिलान करना है तो यहां पी आपको देखना है एमिफिटा माइन जो दोस्तों एक उत्तेजित होता है जो हमारे सेंट्रल निर्वस सिस्टम को उत्तेजित कर देता है यहां पर आपका एका टू हो जाएगा चोकन्ना अपन कर देता है क्या करता है कि हमारे हीदर के धरकन को कम करता है यानि कि हमारे ध्यान को एकागर कर देता है यानि कि यहां इसका हो जाएगा वन यानि कि हमारे हीदर को कम कर देता है एक कागर बना देता है जैसे तीरंदा जी एंड आपका जो राइफल सुटिंग होता है इस सभी यूज होता है एंड डोपिंग में आता है सभी प्रतिबंधित प्रदात है जो खिलाड़ी अपने प्रफार्मेंस को पढ़ाने के लिए इस सब दवाओ को प्रयोग करते हैं उ आत्यों आट प्रोटीन इंड एस जी से कहते हैं सार्ट में इत्तों प्रोटीन क्या कबता है कि हम già vibrANT सरी में हमारे स्रूंग विल्ज य्था देता है आपकर हो होगा एन एल्कलाइन चार जो है इसका फाइप इस तरको बैलेंस रखता है इस प्रकार इसका आपसर नंबर को राइट होगा कि नेक्षा दोस्तों कि यहां पी भी आपको मिलान करना है एक दूसरे के साथ तो यहां पे दिया है अन एयरोविक प्रसिच्च्च्च्च्च्च रन एयरोविक प्रसिच्च्च्च्च .. क्या होता है दोस्तो जिसमने बिन ऑक्सीजन के किह एक से डो मिनर तक 먼저 कि में ce сказать रहीं जिर सबी आटे हैं जिसमें मांस्पेसी Kita को स्क्रेश कम होता है तो यहां दिख रहा है तो यहां हो जाएगा फोर हिदे मांसपेसी मोटाई एंड बी है दोस्तो एरोबिक प्रसिच्छर एरोबिक प्रसिच्छर में क्या होता है कि आक्सीजन के साथ क्रिया होती है आक्सीजन के साथ क्रिया आक्सीजन के उपसिती में कारे किया जाता है तो दोस्तो आक्सीजन के उपसिती में कारे यानि सहां सिल्टा डेवलप होती है क्या हो जाएगा ventricular आकार क्या हो जाएगा ventriculer आकार हमारे ंदर ऑक्सिजन ग्रः करने कि सक्ती ड्य लग फोती है क्या होता है कि हमारे अंदर औक्सिजन कीछा गणना किया जाता차 है डी है प्लायो मेट्रिक पसिच्छ आप सबको पता है कि 20 फोटक सक्ति के अंतरगत आता है इस प्रकार दोस्तों आपसर नमबर वन को आपका राइट होगा नेक्ट है फिर आपको एक सूची के साथ दूसरी सूची से मिलान करना है दोस्तों यहां पर आपका आपसर नमबर गर राइट होगा क्योंकि इसको यहां पर स्विमिंग पूल में एक और आठ लेन में लगाई गई लेन रोप का रंग कैसा होता है यानि कि पहला पूल लेन है और आठवा प्रून में कौन सा रंग के रोप का रोप जो होता है उसमें रस्की होता है कौन से रंग का होता है पहला आठवा लेन में तो इसका राइट होगा हरा तीसरा हो जाएगा B है स्विमिंग पूल में दूसरा तीसरा छटवा और साथवा में लगाएगे रोब का रंग क्या होता है निला and C है swimming pool में चवथा पांचवा में लगाएगे lane rope का रंग कैसा होता है तो इसका होता है पीला and D है pool के प्रतेक किनारे से पांदसनलो जीरो मीटर के दूरी तक फैले हुए float का रंग कैसा होता है तो इसका होता है लाल इस प्रकार आपसन नमबर गो right होगा next है फीर से आपको सुची 1 से 2 से मिलान करना है and यहाँ पे आपका right answer हो जाएगा आपसन नमबर खो अब हम मिलाते हैं यहाँ पे हैं प्रबंधन का classical सिधान्त किसने दिया दोस्तों तो इसको दिया है max बेबर ने 3 हो जाएगा and प्रबंधन का प्रसासनिक सिधान्त किसने दिया यह question पूछा भी गया है तो इसको दिया है Henry Fial ने and प्रबंधन का मानो संसाधन सिधान्त किसने दिया है तो इसका हो जाएगा Elton Mayon ने and D है प्रबंधन का बेग्यानिक प्रबंधन सिधान्त किसने दिया है तो इसको दिया है F.W. Taylor ने इस परकार आपसर नमबर खो राइट हो जाएगा next है इसमें भी आपको सूची 1 से सूची 2 के साथ मिलान करना है A है Classical Anubandhan क्या है Classical Anubandhan इसका answer हो जाएगा option number 4 तो Classical Anubandhan का हो जाएगा बार बार उद्धीपन अनुकिरिया जैसे Classical Anubandhan सिधान्त को दिया है पावलाव ने उन्होंने उसमें जो है प्राक्रितिक Anubandhan खाना दे रहे थे and उसके साथ साथ और सुहाविक उद्धीपन घंटी बजा रहे थे तो जिक खाना दे रहे थे तो उसके साथ कुत्ते के साथ लार उद्धीपन होता था उसको देख करके and उसके साथ घंटी बजाया गया अर लाश्ट में यह हुआ कि खाना नहीं दिया गया और घंटी बजाया गया तो भी वही अनुबंधन हुआ उद्धीपन के पती वही अनुक्रिया हुआ उतना ही लान निकला इस प्रकार क्लासिकी अनुबंधन है बार बार उद्धीपन अनुक्रिया बी है क्रिया पसूत अनुकूलन तो क्रिया पसूत सिधान को इस कीनर ने दिया जिन्होंने चुहे पर प्रयोग किया है इसका राइट अंसर हो जाएगा पुरसकार प्राप्त कारे के प्रती सही प्रती क्रिया शामिल है C है प्रेतने तूटी अधिगम ट्रायल एरर सिधान दिया था थान डाइक ने इसका हो जाएगा लच्छे प्राप्त करने की विभिन लच्छे प्राप्त करने की विभिन पधतियों का परिछर जब तक की सही लच्छे प्राप्त न हो जाए गलती करते रहो शिखते रहो यह था एंटी है समस्या समधान दोस्तों समस्या समधान इंसाइट थियोरी दिया था कोलर ने इन्होंने चिंपएजी पर प्रयोग किया था इसका एंसर हो जाएगा B, 2 यारी पूरी परिसिती को देखकर प्रभावी प्रतिक्रिया देने का रास्ता खोजना ही समस्या समधान है नेक्स्ट है फिस्ट से आपको सूची 1 से 2 के साथ मिलान करना है कोस्टन नंबर 12 है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा गव इसका राइट अंसर होगा क्योंकि ये आउट अब इस्टेंड कोस्टन है जिसको किसी को इतना पता नहीं होगा ये है आपका इंटरनेशनल यानि कि इसमें कोस्टन नंबर 12 में क्या है कि सूची 1 में जनरल का नाम दिया हुआ है और सूची 2 में उससे संबंध के साथ स्मिलिज करना है तो ये है इंटरनेशनल जनरल आफ स्पोर्स साइकोलोजी IJSP इसका संबंध है इसका संबंध किसे है इसका संबंध है 4 से इससे ISSP International Society of स्पोर्स साइकोलोजी और B है जनरल आफ इपलायट स्पोर्स साइकोलोजी JASP इसका संबंद है 3 से इसका संबंद किसे है 3 से AAASP Association for Applied Sports Psychology and C है Medicine and Science in Sports and Exercise MSSE इसका संबंद है 2 से ACSM यानि कि American College of Sports Medicine इसका संबंद है D का संबंद है AC American Alliance for Health Physical Education, Recreation and Downs इसका संबंद है इसका आफ से नमबर गर राइट होगा नेक्स्ट है आपको अभी कथन से related question है Statements based पे अभी कथन ए है सारिक, सिच्छा, कला और विज्ञान है ये बात तो सही है कि सारी सिच्छा, कला और विज्ञान दोनों है R है ब्यायामी की क्रियाओं कलापूं का संदरी परक और स्रिजनातमक मुल्ले होता है बात तो सही है R भी लेकिन R को A के पच्छे में तर्क देना चाहिए था जो दिया नहीं है इसलिए R गलत R A की सही ब्याख्या नहीं है यानि A और दोनों सत्ते है इस परकार आपसर नमबर खो राइट हो जाएगा कि R और A दोनों सत्ते है वट R A की सही ब्याख्या नहीं है नेश्ट है क्या भी आभी कर्थन से रिलेटेट कोश्चन है आभी कर्थन A है कि साररीक सिच्छा केवल ब्यक्ति के साररीक विकास तक ही सिमित नहीं है बात सही है सारीक सिच्छा केवल ब्यक्ति की विकास तक ही समित नहीं है क्योंकि सारीक सिच्छा में संपुर विकास पर ध्यान दिया जाता है और दोस्तों R है कि प्रतियोगी खेलों में केवल प्रतियोगता जितने पर ही अधिकतम दबाव डालता है तो ये बात तो सही है जितने पर अधिक प्रुहोर डालता है बट A की ये सही ब्याख्या नहीं कर भारे है इस परकर आपका सही हो जाएगा कहो कि A और R दोनु राइट है बट R A की सही ब्याख्या नहीं है नेश्ट है अभी कथन ए है कि व्यक्ति की सम्वृध्धी और विकास पर्या वरड़िय कारको अनुवांसी कारको पौसर्डिक कारको और विशिष्ट सारीक सिच्छा कारिक्रमों से प्रहावित होते हैं एंड आर है सारी सिच्छा और खेलों का व्यक्ति के विश्वास्त में युगदान होता है तो यहाँ पे आपसन नंबर को राइट हो जाएगा कि ए और आर दुनों सत्य है और आर एकी सही प्याख्या नहीं है नेक्ट है अभिकतन ए है कि विट्टीय प्रबंधन फाइनेंसिन मैनेजमेंट संगठन यानि आर गेनाजेसन के आयोजन तथा विट्टीय श्रोतू फाइनेंसियल सोर्स के नियंतर से सम्बंध रखता है यह बात तो सही है ठीक है एन्ड आर है कि किसी भी संगठन की कारेज जचता इफिसियंसी साख तथा सफलता का मुख्य निधारक विट्य प्रबंधन होता है तो यहां पर दोस्तों दोनों सही है ठीक है आर ए दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी है संतुलित अहार आयू लिंग तथा व्यक्ति की द्वारा किये गेक कार पर अधायित होते है यह बात तो सही है ठीक है एंड आर है कि संतुलित अहार में कर्भोहाडेट प्रोटीन, फैट, बिटामीन, मिनरल्स तथा पानी का समावेश होता है संतुलित अहार में यह सभी छेपोसक तत्व कर्भोहाडेट, प्रोटीन, फुसार, बिटामीन, खनज, लवर्ट, जल, विदमान होते हैं और ए भी सहीए, आर भी सहीए, दूनों सक्ते हैं, तो आपका खोव जाएगा ए और आर दूनों सक्ते हैं नेश्पोचन है अभी कथन ए है कि इस्कूल के बच्चों के स्वास्थ की देख रेक की बेवस्था के लिए उचित पहल किये जाने की आसा इसकील इस्कूल प्रसाशन से की जाती है एन आर है कि दाष्टिय सिच्चा निती 1986 ने इसकूल सिच्चा की सीखने की प्रक्रिया में सारी सिच्चा और खेलों को समलित करने की सिफारिश की है तो इस प्रकार यहाँ पर राइट हो जाएगा ए आर दोनों सत्य है और आर एकी सही बैख्या है नेक्स है अभी कथन ए है कि सारी सिच्चा की ब्यावसाय को उची योगता प्राप्त करते भी निष्ट सिच्चकों का पास विश्यो तथा कौसलों का गहन अध्यान निर्देशन की छंता तथा ब्यावसाय के लिए प्रेम आवस्तेक है इसम राइट है ठीक है एंड आर है कि सिच्चा प्यावसाय से इनाम तथा सम्मान वित्तिय इस्चेता तथा उच्छ सेवान रिप्रती देयक प्राप्त होता है यहाँ पर आपसान नंबर खो राइट होगा कि ए और आर दोनों सत्य है किन्तु आर एकी सही बैख्या नहीं है नेश्ट है कुश्चन नंबर बीस है अभी गत्रन ए है कि समय साड़ यानि टाइम टेबल का आर्थ है कि दिन के कारियों का आयोजन सब्ताह के कारियों का आयोजन मासिक कारियों का आयोजन वार्सिक कारियों का आयोजन इत्यादी को एक निश्चित समय अंसार नमनियता के अधार पर जरूरी परियोतन करना है इसम राइट है यसी को समय साड़ी कहते है ठीक है टाइम टेबल कहते है R है कि अच्छी तरह से तयार की गई इस्कूल की समय साड़ी से इस्कूल के उद्देश से प्राप्त करने में सहायता मिलती है तो यहाँ पर हो जाएगा आपसन नंबर को कि A और R सकते है R A की सही ब्याख्या नहीं है नेक्ट है अभिकतन A है कि इस्रेडी वन में यानि की प्रठम प्रका के लीवर में Force Arm और Resistance Arm यान की जो है बल भुजा और भार भुजा का बीच संबंध सकता है वास्ता ही है बदल सकता है R है कि स्रेडी वन लीवर में फलकरम फोर्स और Resistance Arm के बीच किन्टु बिंदु पर रहता है तो जो फलक्रम होता है यानि कि जो एक्सिस होता है वह फोर्स एंड रसिस्टेंस के बीच होता है यह भी राइट है तो इस प्रकार आपका आपसन नमबर डी कर्ट हो जाएगा ए और आर दोनों सत्य है किन्तो आर एकी सही ब्याख्या है नेक्स्ट है अभी कथन ए है कि इस्थाइत्व यानि इस्टेबिलेटी का इस्तर आधार छेतर पर निर्भा करता है दोस्तो किसी भी चीज़ का इस्थाइत्व इस्टेबिलेटी यानि संतुलन जो है वस्तु का आधार गितना चोड़ा होगा उतना ही जदा वो संतुलन में ह होगा तो यह आपका कथन राइट है और है कि गुट्वा करसर के घड़ते हुए केंदर से इस्थायत्व इस्टेबिलिटी का इस तर बढ़ जाता है तो यह भी सत्य है लेकिन इसको एकी पच्छे में तरक देना चाहिए था कि किस प्रकार इस्थायत होता है चवड़ा अधार होने पर लेकिन यह दिया नहीं है इसलिए आर एकी सही ब्याख्या नहीं कर रहा है असत्य दोनों है इसलिए आसन नमबर को राइट हो जाएगा कि आर दोनों सकते है और आर एकी सही ब्याख्या नहीं है नेक्ट है अधी कथन यह है कि जिस अनुपात में शरीर का भार बढ़ता है उसी अनुपात में सक्ति कम होती है बात सहिए दोस्तों जितना आपके अंदर मुटापा ओबिसिटी बढ़ेगा आपके अंदर सक्ति उतन का अनुपात दर साथ है तो यहां पार नो राइट लग रहा है ठीक है दोनों राक है और यह दूसरे का भी साही है तो को जाएगा और आर दोनों सक्ते हैं और एकी सही ब्याख्या है जैसे ही खिलाड़ी अपना प्रसिछर लेना बंद कर देता है उसकी मानस्पेसियों की सामर्थ और सक्ति दोनों ही कम हो जाती है वास सही है आप डेली भ्यायाम कर रहे हैं और आप भ्यायाम करना बंद कर देते हैं तो पहले जैसे सक्ति तू रहेगी नहीं इस परकार तो आर दोनों सत्य है और एकी सही प्याख्या है कि आपका राइट है नेक्स्ट है अभी कथन ए है कि एक हिदय चक्र में डाइस्टोलिक फेस सिस्टोलिक फेस के बड़ा होता है तो ए सत्य है आपका रहा है कि एक बेक्ती की हिरे गती 74 धड़कन प्रती मिनट है उसके डाइस्टोलिक फेस का समय 0.44 से सिस्टोलिक फेस का समय 0.37 से होगा तो यहाँ पे आपका ख़राइट हो जाएगा और ए दोरू सत्य है और एकी सही ब्याख्या नहीं है नेक्सट है अभी कफन ए है कि आक्सीजन का स्वशन छिल्ली आक्सीजन का स्वशन छिल्ली के पार दबाव अनुपाद 100-105 mm intensity बीच होता है ए असथ्य है दोस्तों इतना नहीं होता है आर है कि स्वसंज जिल्ली याने कि जो कोशी का जिल्ली होती है कि पार गितना दबाओ अनुपात ज़ादा होता है उतना ही ज़्यादा जल्दी आक्सिजन उसके पार जाती है तो ये बात सही है तो आपका 26 का हो जाएगा गौ राइट हो जाएगा ये सत्य है प्रन्तु आर सत्य है ठीक है नेक्ट कोशन है अभिकतन ये है कि मानकी कृट इस्टेंड्राइड परिच्छड वेज्ञानिक रुप से निर्मित परिच्छड हैं जिसको सारवहमिक प्रयोजिता यानि इन्यूवर्सल अप्लिकेबिलिटी होती है तो यहां पर यह सकते है आ रहा है कि मानकी कृट इस्टेंड्राइड टेस्टिंग की वेज्यानिक प्रमाईता यानि scientific authenticity को भलिभाती स्थारफित किया जाना है थो यहां पर दोनों सकते हैं, ए और डोनों right है, और एकी सही ब्याक्या है नेश्ट है, अभिकतन ए है कि परिछड और मापन निधायत उद्यस्यों की प्राव्ती में सहायक होते हैं ये आर दुनों सत्य हैं और आर एकी सही व्याख्या है नेश्ट है अविकत्थन ए है कि बढ़े हुए भाव प्रबोधन से खिलाड़ी के ध्यान में कमी आती है तो बढ़े हुए भाव प्रबोधन से खिलाड़ी के ध्यान में कमी आती है तो ए सत्य है आर है कि खिलाडी जो उस खेल में भाग लेते हैं जहां बड़े पैमाने पर अवधान जागरुपता अपेच्छित एक्सपेक्टेट होती है वहां सरुसेष्ट प्रदैसन के निम्न भाव प्रबधन इस तर आवस्या होता है तो यहाँ पेखोर राइट हो जाएगा ए और आर ए और ढून राइट है बट आर एकी सही बयाख्या नहीं है नेश्ड है अभिकत्तव ए है चैनित आवधान कौसल है जिससे सीखा जा सकता है चैनित अवधान कौसल है जिसे सीखा जा सकता है और है किनी संदे कुछ खिलाड़ी चैनित अवधान की दिश्टी से अन्ने की अपेच्छा अधिक बेहतर होते हैं इसमें कोई संदे नहीं है कि इस कौसल को अरजित किया जा सकता है दोस्तों तो यहाँ पे आपका ए असत्य है चैनित अवधान कौसल है जिसे सीखा जा सकता है इसे सीखा जा सकता है यह आपका ए आपका सत्य है यह सत्य है लेकिन आर असत्य है इसकीन नहीं होता है उसको बढ़ाना पड़ता है तो उसको सीखा जा सकता है यह आपका सत्य है और अनुछेद को आपको पढ़ना है और पढ़े हुए प्रस्ट ने 31 से 35 तक उतर दिना है इतना लंबा इनों नहीं पढ़ सकते सीदंगे तरह कोस्चन के तरह थिख है आपको पढ़ना है तो बिदियो पौछ करके पढ़ सकते हैं नेक्ट है आपका एक्टिक्स कोश्चन है कि बिजेता और खाने वाले में, बिजेता और खोने वालों में सबसे अधिक अंतर निन में से किसमे होता है, तब बिजेता और खोने वालों में सबसे अधिक अंतर होता है, कमपनी से कमपनी में, कमपनी से कमपनी में, नेक्ट है मानु संसाधन में बड़े नेता कौन नहीं होते हैं तो दोस्तों मानु संसाधन में जो समधान जानते हैं वो बड़े नेता नहीं होते हैं जो समधान खोजते हैं जो विवस्था निर्मित करते हैं जो इस तरही होते हैं वो बड़े नेता होते हैं नेश्ट है प्रवर्तक किन विभिन तरकों में एक दुसरे को प्रतिविटा से बाहर कर देते हैं तो वो होता है आपका संस्कृति प्रद्धोगी की संस्थान इन सभी में ठीक है नेश्ट है बड़े संगठन की समाध्यन से जितना चाहते हैं तो दोस्तों बड़े संगठन जो है वह किस से जितना चाहते हैं बड़े संगठन जो है किसी जितना चाहते हैं तो इसतर और कारिखेत के अधार पर जितना चाहते हैं नेश्ट है कमपनियों के संदर में जितना हारना किस कारण से होता है तो कमपनियों के संदर में जितना हारना जो है होता है प्रतीभा और पर्यावरण के बेस्पे करण ठीक है नेट है सांखी की क्या है तो दोस्तों सांखी की कला और विज्ञान दोनों है नेट है मध्यमान माध्य और बहुलग केंदरी प्रवित्य के माप है तो यह सत्य है यह तीनों केंदरी प्रवित्य के माप है रिलेबल माध्य होता है तो वो होता है मीन यानि माध्य इसमें औसत निकाला जाता है नेश्ट है मीन यानि माध्य की गर्णा के लिए सुत्र क्या होता है इसका सुत्र है एम प्लस ए सिग्मा एफडी अपान यान गुड़े आई नेश्ट है आपरिती यानि frequency कालम के योग को किसके द्वारा दसाए जाता है तो आपरिती को यप से दसाए जाता है उसके योग को N से दसाए जाता है नेश्ट है दो चरो के सम्मंदों को जाना जाता है इसको क्या कहते हैं उसको को रिलेशन कहते हैं क्या कहते हैं को रिलेशन यानि सह सम्मंद दो चरो में सह सम्मंद निकला जाता है नेश्ट है बिचलनों के मापों में सबसे बिस्वसनिये माप क्या है तो बिचलनों के मापन में सबसे बिस्वसनिये माप है क्या है सबसे बिस्वसनिये माप है बिचलनों के मापन में प्रमाप बिचलन इस्टेंडर्ड डिवियेशन ठीक है घर आइट होगा लख्मक को कहते हैं इसको कहते हैं मीडियन यानि की मध्यांग कर नेश्ट है और संगठित तत्यों तोरा मध्यांग मीडियन की गणना करने का सुत्र क्या है इसका सुत्र है यान प्लस वन अपां टू next है निमलि लिखित में से लगातार चर continuous variable है तो कौन है दोस्तों इसका आंसर है उपियक दोनों समय और सरी कभार दोनों है लगातार चर continuous variable है बदनने वाला next है सासंभण यानि कोर्लेशन विस्तार की संभो सीमा क्या है तो इसकी शंभ़ो सीमा है आपसा नमबर खोराइट है धनातम है तो प्लस 1 0.00 होगा रिडातम का है तो मैनस 1.00 तक होगा नेक्स्त है कि बिचलन यानि दिवियेशन के मापों में सबसे अच्छा माप कौन सा होता है तो सबसे होता है प्रमाप बितलन याने standard deviation Next है एक पूर धनात्मक सा संबंद दरसाता है तो पूर धनात्मक सा संबंद plus 1 दरसाता है अब पूर धनात्मक होता है तो minus 1 दरसाता है Next है संगठित तत्यूक द्वारा मध्याग याद मिरियन की गढ़ना करने का सुत्र है तो इसका right answer है Q E1 plus N upon 2 minus C upon F गुड़े I Next है सरीर की सबसे मजबूत अस्थी कौन सी है जैसे आपको पता है mandible अन इसलिए जबड़े की जो अस्थी है सरीर की सबसे मजबूत अस्थी है लेकिन यहापे दिया नहीं है इस आपसन जो दिया है इसमें से आपका फीवर हो जाएगा ठीक है यह जांक की हर्दी दोस्तों इस प्रकार 50 questions आपके very important थे कठिन जरूर थे लेकिन इसी प्रकार के questions आपको पुछे जाएंगे एदम उपर उपर से questions तो पुछा नहीं जाएगा इसलिए आपको practice करना मेरे साथ बहुत जरूरी है डेली बेसे से आप बने रहे हैं सभी प्रकार की चीज़ें आपको practice हो जाएगा एद वीडियो कैसा लागा कमेंट में जरूर बताइए जो भी डाउट होगा उसे भी बताइए एम फोश्वा विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन को प्रेस कर लिजे जिसे न्यू वीडियो का उपड़िट आप तक पहुचता रहेगा तो मिलते हैं नेट प्रेस्टिट सेट के साथ तब तक के लिए जाएगा